हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Math Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा आठ गणित विषय की वर्कबुक दो हज़ार तेईस चौबीस के कार्यपत्रक इक्कीस को हल करना सीखेंगे। बच्चों, कार्यपत्रक एक से लेकर बीस तक सभी को मैंने बहुत अच्छे से हल करा दिया है। उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां जाकर आप बच्चों उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। बच्चों, कार्यपत्रक इक्कीस में हम त्रिविमीय आकृति यानी थ्री डी आकृतियों के बारे में समझेंगे। बच्चों, त्रिविमीय आकृति क्या होती है? जिसमें बच्चों तीन विमाएं होती है। कितनी विमाएं? तीन। कौन कौन सी? जिसमें बच्चों लंबाई भी होती है, जिसमें बच्चों चौड़ाई भी होती है और जिसमें बच्चों आपकी ऊंचाई भी होती है। लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों विमाएं पाई जाती है। ऐसी आकृतियों को बच्चों त्रिविमीय आकृति कहा जाता है। जैसे बच्चों उदाहरण की बात करें, जैसे बच्चों घन हो गया, फिर बच्चों आपका घनाभ हो गया, घन, फिर बच्चों घनाभ, फिर आपका बच्चों क्या हो गया, फिर आपका बच्चों शंकु हो गया, फिर बच्चों आपका बेलन हो गया, ठीक है, फिर बच्चों आपका गोला हो गया। ये सब क्या है बच्चों? ये सब त्रिविमीय आकृति है जिनके अंदर तीन विमाएं होती है बच्चों, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई, तीनों चीजें देखने को मिलती है। तो देखो बच्चों, प्रश्न संख्या एक दिया गया है, नीचे दी गई त्रिविमीय आकृतियों की उपयुक्त संरचना को छांट कर सही का निशान लगाइए। बच्चों ये किसकी संरचना है? शंकु की। तो शंकु के जैसी संरचना कौन सी है इन तीनों में से? बच्चों आकृति नंबर एक शंकु के जैसी संरचना है। दूसरा बच्चों जो संरचना है वो है घनाभ की। तो बच्चों घनाभ के जैसी संरचना कौन सी है? तो बच्चों घनाभ के जैसी संरचना है आकृति एक। ठीक है, आगे बच्चों प्रश्न संख्या दो, नीचे दी गई त्रिविमीय आकृतियों को उनकी सही संरचना के साथ मिलान करना है। बच्चों पहली आकृति किसके जैसी है? बेलन के जैसी। तो इसके जैसी आकृति कौन सी दिख रही है बच्चों? इसके जैसी आकृति दिख रही है ये वाली। ठीक है, फिर दूसरी आकृति किसके जैसी है बच्चों? शंकु के जैसी। कैसी है? शंकु के जैसी। इसके जैसी आकृति कौन सी दिख रही है बच्चों? आकृति नंबर एक। फिर बच्चों तीसरी आकृति ये भी कैसी है? शंक्वाकार। कैसी आकृति है? शंक्वाकार। ठीक है, तो इसके जैसी आकृति कौन सी है बच्चों? इसके जैसी जो आकृति है ये है बच्चों ठीक इसके सामने वाली ये वाली। फिर बच्चों चौथी आकृति कैसी है? घनाभ के जैसी। ठीक है, तो इसके जैसी आकृति कौन सी है बच्चों? इसके जैसी आकृति है आपकी ये वाली। ठीक है, तो इनका आपका उचित के साथ मिलान करना था। आगे बच्चों प्रश्न संख्या तीन, नीचे दी गई संरचना में से किस किस से घन का निर्माण कर सकते हैं, उपयुक्त विकल्प पर सही का निशान लगाइए। बच्चों घन की सभी आकृति कैसी होती है? वर्गाकार। कैसी होती है? वर्गाकार, जिसकी सभी भुजाएं आपस में समान होती है। ठीक है, तो इनमें से ऐसी कौन सी आकृति है जिनसे हम घन का निर्माण कर सकते हैं? तो बच्चों घन के अंदर कुल कितने जो भाग है, कुल कितने भाग होते हैं? छह घन होते हैं। एक घन के आकृति के अंदर जो वर्गाकार भाग है वो बच्चों कितने होते हैं? छह होते हैं। हम कह सकते हैं घन के अंदर जो पृष्ठ है, पृष्ठ कितने होते हैं बच्चों? घन के अंदर छह पृष्ठ होते हैं। तो बच्चों देखो आकृति क में कितने पृष्ठ हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच और छह, यानी इससे हम घन का निर्माण कर सकते हैं। फिर बच्चों आकृति ख में कितने पृष्ठ हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, तो इससे भी हम घन का निर्माण कर सकते हैं। फिर बच्चों आकृति ग, इसमें कितने पृष्ठ हैं? एक, दो, तीन, चार और पांच, तो इससे हम घन का निर्माण बच्चों नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो आकृति क और आकृति ख से बच्चों हम घन का निर्माण कर सकते हैं, क्योंकि एक घन की आकृति में कितने फलक या पृष्ठ होते हैं? छह वर्गाकार फलक होते हैं। कितने? छह। तो जिस भी आकृति में छह वर्गाकार फलक या पृष्ठ होंगे उससे हम घन का निर्माण कर सकते हैं, बाकी से बच्चों हम घन का निर्माण नहीं कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो इस तरह हमने आपके कार्यपत्रक इक्कीस के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।